नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, बबूल का गोंद तीन ग्राम में मधुमेह लगाने से सिर दर्द, चूसने से खांसी, पीने से बवासीर और एक दिन में दस्त को ठीक ही हो जाना है। जी हाँ, बस आपको सही ढंग से इस्तेमाल करना है बबूल का और फिर देखिए चमत्कार आप किस ढंग से ठीक हो जाते हैं। आज हम आपको एक ऐसे ही चमत्कारी पौधे के उस महत्वपूर्ण भाग के बारे में बताएंगे जिसके बारे में आपने शायद ही कहीं पढ़ा या सुना होगा। उस पौधे का नाम है बबूल, जिसका प्रत्येक अंग दवा है। इस पौधे का एक महत्वपूर्ण भाग है जिसे गोंद कहते हैं, जिसके फायदे आज हम आपको अपने इस चैनल के माध्यम से बताएंगे। बबूल की गोंद का प्रयोग करने से छाती मुलायम होती है। यह मैदा यानी कि अमाशय को शक्तिशाली बनाता है तथा आंतों को भी मजबूत बनाता है। यह सीने के दर्द को समाप्त करता है तथा गले की आवाज़ को साफ करता है। इसका प्रयोग फेफड़ों के लिए अत्यंत लाभकारी होता है। इसके छोटे छोटे टुकड़े घी, खोआ और चीनी के साथ भूनकर खाने से शरीर शक्तिशाली हो जाता है। बबूल का गोंद गर्मी के मौसम में एकत्रित किया जाता है। इसके तने में कहीं पर भी काट देने पर जो सफ़ेद रंग का पदार्थ निकलता है उसे गोंद कहा जाता है। यह बाजार में भी किसी भी दुकान पर सहजता से मिल जाता है। सामान्यतः गोंद का सेवन पाँच से दस ग्राम तक किया जा सकता है। बबूल के गोंद के आइए ग्यारह चमत्कारी फायदे जानते हैं। नंबर वन, कमर दर्द में बबूल की छाल, फली और गोंद बराबर मात्रा में मिलाकर पीस लें। एक चम्मच की मात्रा में दिन में तीन बार सेवन करने से कमर दर्द में आराम मिलता है। सिर दर्द, पानी में बबूल का गोंद घिसकर सिर पर लगाने से सिर का दर्द दूर हो जाता है। इसके अलावा मधुमेह, तीन ग्राम बबूल के गोंद का चूर्ण पानी के साथ या गाय के दूध के साथ दिन में तीन बार रोजाना सेवन करने से मधुमेह रोग में लाभ पहुंचता है। पुरुष और स्त्री दोनों की कमजोरी हटाता है ये। जी हाँ, बबूल के गोंद को घी में तलकर उसका पाक बनाकर खाने से पुरुषों की ताकत बढ़ती है और प्रसूत काल स्त्रियों को खिलाने से उनकी शक्ति भी बढ़ती है। खांसी, बबूल का गोंद मुंह में रखकर चूसने से खांसी ठीक हो जाती है। वैवाहिक जीवन में बबूल के गोंद को घी में भूनकर उसका पकवान बनाकर सेवन करने से मनुष्य को वैवाहिक जीवन का परम आनंद मिलता है। जलने पर बबूल की गोंद को पानी में घोलकर शरीर के जले हुए भाग पर लगाने से जलन दूर हो जाती है। मासिक धर्म के विकारों के लिए 100 ग्राम बबूल का गोंद कड़ाही में भूनकर चूर्ण बनाकर रख लेते हैं। इसमें से 10 ग्राम की मात्रा में गोंद मिश्री के साथ मिलाकर सेवन करने से मासिक धर्म की पीड़ा दर्द दूर हो जाती है और मासिक धर्म नियमित रूप से समय से आने लगता है। अतिसार या दस्त, बबूल की गोंद को तीन ग्राम से लेकर के छः ग्राम की मात्रा में दिन में सुबह और शाम पीने से एक दिन में ही अतिसार में लाभ होने लगता है। पेट और आंतों के घाव, बबूल की गोंद पानी में घोलकर पीने से अमाशय यानी कि पेट और आंतों के घाव तथा पीड़ा मिट जाती है।
शक्तिवर्धक, बबूल के गोंद को घी के साथ तलकर उसमें दुगनी चीनी मिला देते हैं। इसे रोज़ाना 20 ग्राम की मात्रा में लेने से शक्ति में वृद्धि होती है। इसके अलावा बवासीर में भी इसका लाभ होता है। बबूल का गोंद कहरवा, समई और गेरू 10-10 ग्राम लेकर के पीसकर चूर्ण बना लें। इसके एक से दो ग्राम चूर्ण को गाय के दूध की छाछ यानी कि मट्ठा में मिलाकर दो से तीन सप्ताह तक पिएं। यह वादी बवासीर और खूनी बवासीर दोनों रोगों में लाभकारी होता है। तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि बबूल का पौधा आपके लिए कितना लाभकारी है, खास करके बबूल का गोंद आपके लिए बेहद ही लाभकारी साबित होता है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।